तो आईए दिखाते हैं आपको पूरी लिस्ट अब आपको बता रहें कि दिपिका पादुकोन की ब्रैंड वैलियू 102.5 रही है पिछले साल वो थर्ड पोजिशन पर थी वैसा देखा जाये तो 2018 में दिपिका की सिर्फ एक ही फिल्म रिलीज हुई थी जिसका नाम था पद्मावत वैल कहना गलत नहीं होगा कि एक ही फिल्म करने के बाद भी दिपिका ने बड़े बड़े स्टार्स को मात दे दी है यही नहीं इसे पहले आएम डीबी द्वारा जारी की गई 2018 की सबसे अमीर सेलिबरिटी की लिस्ट में दिपिका ने ही बाजी मारी थी वहीं साल दिपिका मेगना गुलजार के डिरेक्शन में बनी फिल्म छपाक में नज़र आने वाली है इस फिल्म में उनके साथ विकरांत में सी नज़र आएंगे और यह फिल्म एसेड अटाक सर्वाइवर लक्ष्मियागरवाल की जिंदे की पर बनी फिल्म होगी वैसे आपको हमारी यह स्टोरी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रू बताएं